Hello guys, tarot with mother universe में आपका स्वागत है। कैसे हो आप सब? आई होप आप सब अच्छे होंगे, खुश होंगे, अपने ऑरा को पॉजिटिव किए हुए होंगे। गाइस, आज हम जो रीडिंग कर रहे हैं उसका टॉपिक है universe की तरफ से आपको क्या मैसेजेस दिए जा रहे हैं। ये एक general reading है गाइस, हो सकता है आपके साथ resonate करे ना करे। जो चीज़ आपकी कंडीशन के अनुसार आपको resonate करती है उसे प्लीज़ रख लीजिएगा, बाकी को जाने दीजिएगा। तो देखते हैं universe की तरफ से आपको क्या मैसेजेस दिए जा रहे हैं। ओके, ये एक टाइमलेस रीडिंग है गाइस, तो आप जब भी इसे देखोगे ये आपको हेल्प करेगी। Okay, the Hierophant, Four of Cups, the Star, Wheel of Fortune, Eight of Swords, Ten of Cups. Okay, wow, the Sun, Page of Swords, Queen of Wands, Knight of Wands, the High Priestess. Okay, bottom of the deck है Two of Wands. Okay, Abundance, Bittersweet. Okay, Forgiveness. Okay, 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 complete. Miracle. Wow, <laughs> सबसे बेस्ट कार्ड आ गया। ओके जी, तो सबसे पहले मैं आपको साइन बता देती हूँ। साइंस है Cancer, Scorpio, Pisces, Aries, Leo, Sagittarius और एक्वेरियस, लिब्रा, जेमिनाई। ठीक है ना, ये स्ट्रांगली आए हैं कुछ साइंस। अगर ये साइंस आपको मैच नहीं होते हैं तब भी अगर आपकी कंडीशन के अनुसार ये रीडिंग आपको resonate होती है तो ये आपके लिए होगी। ओके ओके जी, तो universe की तरफ से आपको क्या मैसेजेस दिए जा रहे हैं? ओके जी, तो सबसे पहला ये बताऊं मैं कि आप में से कुछ व्यूअर्स के फैमिली में कोई इशू चल रहा है, ठीक है, और ये कोई एक दो दिन से नहीं, कुछ महीनों से चल रहा है, ये मैं कह सकती हूँ। और उसमें क्या है ना कि आपके फैमिली का कोई सदस्य एक ऐसा है, एक या दो होंगे, ठीक है, जो ऐसे हैं कि उनकी वजह से आपको बहुत बड़ी तकलीफ़ हुई है। आपको ऐसा लग रहा है कि आपने इतना प्यार, इतना लगाव देने के बावजूद उस इंसान ने, जो आपके ही फैमिली के कोई सदस्य हैं, ठीक है, उन्होंने आपका दिल बहुत बुरी तरीके से दुखाया है, बहुत बुरी तरीके से आपके साथ बहुत बड़ा धोखा किया है। आपके सामने खुलकर ऐसे इस पर्सन की ऐसी चीज़ें खुलकर सामने आई हैं, इसका ऐसा मुखौटा उतरा है कि आप सहन नहीं कर पा रहे, आपको बर्दाश्त नहीं हो रहा है। आपने कभी नहीं सोचा था कि ये आपका फैमिली का सदस्य होने के बावजूद भी इनका इंटेंशन आपके लिए इतना बुरा होगा। कुछ लोगों के लिए है डेफिनेटली, मुझे माफ़ करना, लेकिन इस कार्ड्स में जो भी आया है मैं वही बताने की कोशिश कर रही हूँ, ठीक है। और ये चीज़ मैं सच बताऊँ ना तो आप लोगों को पहले से पता थी कि जिस किसी ने भी आपको धोखा दिया है या आपके साथ बहुत बुरा बिहेवियर करा है ना, या कुछ गलत किया है आपकी लाइफ को लेकर, मीन्स आप कभी आगे बढ़ ना पाओ, इस तरीके की कुछ मानसिकता उस इंसान की है कि कैसे भी करके आपको पैसों से तोड़ना है और आपकी लाइफ को अच्छा नहीं रहने देना। एक मैं ये कह सकती हूँ कि इस इंसान को ना आपसे जलन बहुत ज़्यादा है, ईर्ष्या प्रवृत्ति जो होती है ना वो बहुत ज़्यादा है। कहीं ना कहीं या तो आप इंडिपेंडेंट हो या फिर आपका ऑरा कुछ ऐसा है जो वो उसका कंपेयर जो नहीं कर सकते, इस वजह से वो क्या है ना आपसे ईर्ष्या के मारे आपके साथ ऐसा गलत बिहेवियर करते हैं। और जैसा कि मैंने बताया ना कि आपको ये चीज़ बहुत पहले से पता थी कि इस इंसान का चाहे कितना भी करीबी क्यों ना हो, इनका व्यवहार आपके प्रति ऐसा है, लेकिन आप हो इमोशनल, ठीक है ना। और उस इमोशंस की वजह से ही आपने क्या करा कि जब भी उन्होंने आपसे प्यार से बात की आप वो बातों को भुला दिए, लेट गो कर दिया उसको और आगे बढ़ गए। लेकिन इस बार उस इंसान ने, कोई पहली बार उन्होंने आपको धोखा नहीं दिया, मैं ये भी बता दूं आपको, और ये बात भी आपको पता है, उनका व्यवहार बहुत सीक्रेट है। वो कभी तो आपके साथ इतना अच्छा व्यवहार करते हैं और कभी बुरा व्यवहार करते हैं, मीन्स उनके कहने में, बोलने में, समझने में और विचार व्यक्त करने में, कहते हैं ना हर एक चीज़ में डिफरेंस है, कोई भी चीज़ आपस में बैलेंस नहीं करती, मैच नहीं करती। तो आप उनका अंदाज़ा नहीं लगा पाते कि वो आपके लिए क्या है, हितैषी है या क्या है। उनका इंटेंशन आपको समझ में नहीं आ रहा था काफ़ी लंबे समय से, पता होने के बावजूद भी आप नहीं समझ रहे थे, मैं ये कहूँगी आपको, क्योंकि आपकी इंट्यूशन बहुत तेज है और आपको पता था कि इस इंसान का व्यवहार ही ऐसा है।
लेकिन कहते हैं ना, समझने पे, समझ में आ जाने के बावजूद ना समझना, तो आपने कुछ ऐसा किया है जिसका भुगतान अब आपको भुगतना पड़ रहा है। कि आपके साथ उन्होंने कुछ इस तरीके की परिस्थितियाँ क्रिएट करने की कोशिश की है जिसमें आप फंस गए, आप बंधे से फील कर रहे हो, अकेला महसूस कर रहे हो आप अभी, और आपको चाहिए अभी हेल्प। हेल्प कैसी? सबसे पहले इमोशनली आपको हेल्प चाहिए कि कोई संभाल ले आपको आकर। आपको इतनी पीड़ा पहुँचने के बावजूद भी अभी भी यही दिमाग में ख्याल रहता है कि काश वो इंसान मतलब आपको समझे। और इसके अलावा अभी भी जो भी उस इंसान के साथ आपकी हँसी मजाक वाली खट्टी मीठी बातें थी वो याद आती है आपको कि एक समय ऐसा भी था, ये दिमाग में आपके चलता रहता है। और इस बार जो है ना, उस इंसान का पूरा मुखौटा आपके सामने उतर चुका है, आपको एकदम क्लियर पता चल गया और आपको ये भी पता चल गया है कि अब इस इंसान के, इस इंसान पर अब दोबारा विश्वास नहीं करना है, ट्रस्ट नहीं करना है। और ये सच कहूँ ना गाइस, वाकई में कुछ लोगों के साथ ऐसा हुआ है और उनका आपकी लाइफ का एक सर्कल ख़त्म हुआ है, मैं ये कह सकती हूँ। ये चीज़ आपको बहुत पीड़ा पहुंचा रही थी। अगर ये बात अभी नहीं होती या ये परिस्थिति अभी आपके साथ नहीं बनती तो ये इंसान आपके आगे की लाइफ को बहुत बुरा कर देता। ये जो कोई भी हो, हो सकता है करीबी हो, हो सकता है करीबी ना होकर थोड़े दूर के रिलेटिव्स में हो, लेकिन एक पर्सन दो पर्सन तो कुछ ऐसे हैं, दो लोगों का लग रहा है मुझे, ठीक है। तो ये आपके आगे की लाइफ के लिए बहुत ज़रूरी था कि आप आगे भविष्य में जो है, जो आपको सक्सेस पानी है ना उसके बीच में, या आपके जो भी अच्छे काम होने हैं ना, शुभ कार्य होने हो ना, उन, उनके बीच में ये लोग ना आए, क्योंकि आप आंख मूंद कर इन लोगों पर ट्रस्ट कर रहे थे और यही लोग आपका ट्रस्ट तोड़े जा रहे थे। आपको अभी बहुत तकलीफ हो रही, बहुत चोट पहुंची है, तो universe की तरफ से आपको यही कहा जा रहा है कि जो कुछ भी इन दिनों में या इन महीनों में आपके साथ हुआ ना, तो उसके बारे में रियलाइज़ करो कि आपके, आपके द्वारा कहाँ पर गलती हुई है। इतना इमोशंस होना भी अच्छी बात नहीं है। आप कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा इमोशनल हो गए, आपके सामने चीज़ें आने के बावजूद भी आपने नहीं समझा, गलती आपकी हुई ना, अब उस गलती को आगे मत दोहराना। universe भी यही चाहते हैं। जैसे एक कहते हैं ना, जैसे एक कोई टीचर होता है, वो स्टूडेंट को पढ़ा रहा होता है, तो वो क्या कहता है कि इस पेज के जो भी मैं समझा रहा हूँ वो आपको समझ में आ गया क्या? अगर आ जाता है तो मैं पेपर चेंज करता हूँ, ठीक है, वरना वो पेपर चलता रहेगा, मीन्स वो चैप्टर चलता रहेगा अगर आप अब भी नहीं समझे तो।
भगवान को, universe को कह दो हाँ मैं समझ गई या मैं समझ गया, अब वो चैप्टर चेंज करो प्लीज़। और आपको क्या करना, अभी कोई बैर भाव नहीं रखने हैं किसी के लिए भी। हाँ ये ज़रूरी है कि जो भी आपके पीठ के पीछे हुआ है ना, तो उसके लिए आप universe से प्रे करो कि आपके साथ न्याय हो, ये कहना गलत नहीं है। बाकी कुछ भी नहीं कहना अपने को, क्योंकि universe आपके साथ खुद ब खुद न्याय करेंगे, खुद ब खुद जस्टिस करेंगे। आपको क्या करना है, फॉरगिवनेस अपना लेनी है कि आपको माफ़ कर देना है, माफ़ करके अपनी लाइफ के लिए आगे बढ़ना है। क्योंकि पहले मैं बताऊँ ना कि इन लोगों ने आपकी कदर नहीं की है, बिन मांगे आपने प्यार दिया है, लगाव दिया है, तो अभी इन लोगों को आपकी कदर नहीं है, नहीं होगी। जब इनको फील हो जाने दो कि चीज़ें सारी ख़त्म हो गई है, आप जब इन अपना ध्यान इन लोगों में से हटा लोगे ना, तब देखना इनकी लाइफ में क्या होता है। क्योंकि आपने काफ़ी सारी चीज़ें जो है इनको बिना बताए संभाली है, वो चीज़ें इनको पता नहीं है ना। universe की तरफ से आपको यही कहा जा रहा है कि आपने अपनी लाइफ में अब तक का जितना भी संघर्ष झेला है ना, उससे आपने काफ़ी एक्सपीरियंस पा लिया है, काफ़ी अनुभव पा लिए है, ठीक है। तो ये चीज़ें तो आपकी लाइफ के लिए आगे के लिए बहुत बेहतर है। और अभी जो कुछ भी आपने जो भी संघर्ष या स्ट्रगल झेला है ना, तो उसके लिए आपको पीड़ा लेने वाली बात नहीं है, खुद में भी गिल्ट वाली बात नहीं है। अगर गिल्ट लेना है तो बस इस बात का लेना कि आपको इतना इमोशन नहीं रखने चाहिए था या इतने इमोशनल नहीं होना चाहिए था। जहाँ जैसा इंसान होता है वहाँ वैसे उसी तरीके से बात की जाती है ना। आ, अगर कोई इंसान झूठा है और आप केवल सच सच बोलोगे तो क्या होगा, वो बात करने की कोई वैल्यू नहीं रह जाती, फिर वहाँ पे शब्दों की कोई वैल्यू नहीं रह जाती। और ये आपके साथ हुआ। अब फॉरगिवनेस अपना कर सिर्फ आगे बढ़ो आप। आप अपना कोई लक्ष्य बनाओ, कोई टारगेट बनाओ और एकदम कहते हैं ना दृढ़ निश्चय करके आगे बढ़ो। क्योंकि ये चीज़ें किस लिए हुई है, क्योंकि आगे आपकी लाइफ में एक सक्सेस लिखी हुई है। आपकी लाइफ में सबसे पहले तो एक नया सर्कल स्टार्ट हुआ है, ठीक है। उस सर्कल में आपको जो है खूब रेस्पेक्ट मिलेगी, खूब मान सम्मान मिलेगा आपको। आप जो भी चीज़ का इंतज़ार कर रहे हो, किसी जॉब का इंतज़ार कर रहे हो या अपनी शादी का इंतज़ार कर रहे हो, वो आपको मिलेगा। ये चीज़ें, ये परिस्थिति जो उत्पन्न हुई है ना, ये उसी के लिए उत्पन्न हुई है कि आप इन चीज़ों को समझो, ऐसे लोगों को समझो और अपनी लाइफ में इन लोगों से एक डिस्टेंस बनाओ, तभी आपके आगे के आने वाली लाइफ में जो आपको सुख मिलना लिखा हुआ है ना, वहाँ पर ये लोग अड़ंगा नहीं डाले या टांग ना डाले, ठीक है ना।
यह आपके लिए बहुत ज़रूरी है। अब हो क्या रहा है पता है, आपका ध्यान उस तरफ है जो अभी इन महीनों में आपने खोया है। आपको ये लग रहा है कि कैसे भी करो, है तो फैमिली के लोग। हाँ मैं मानती हूँ, चाहे ये करीबी हो या दूर के भी रिलेटिव्स क्यों ना हो, फ़र्क पड़ता है, बिल्कुल पड़ता है जी। फैमिली के लोग हैं, इस तरीके से दूरी नहीं बना सकते, लेकिन मैं कह रही हूँ कि एक मिडल रास्ता भी होता है जहाँ हम पहले जैसा बिहेवियर ना करके, उतना इमोशनल ना होकर एक डिस्टेंस मेंटेन रखकर किसी को बता सकते हैं, उसकी गलती का एहसास करवा सकते हैं, अपना एक ऐसा ऑरा या बाउंड्री बना सकते हैं जिससे उस इंसान को पता चल जाए कि वो दोबारा आपके साथ धोखा नहीं कर सकता। ये तो कर ही सकते हो ना आप, लेकिन आप क्या कर रहे हो, आप वही चीज़ लेके बैठे हो कि आपके साथ ये ये चीज़ें हो गई या इस लो, इन लोगों ने ये ये कर दिया। अब डिवाइन आपको क्या गिफ्ट देना चाहते हैं? डिवाइन यही बता रहे हैं कि ये सब कुछ आपके भले के लिए हुआ है और आगे चलकर आप खुद यही कहने वाले हो कि धन्यवाद universe, आपने जो भी किया मेरी भलाई के लिए किया है, वरना ये लोग पता नहीं लाइफ का क्या कर देते। आप खुद नोटिस करो आपकी लाइफ में अब, अभी तक में आपने क्या अचीव किया है और अगर सेक्रीफाइस किए हैं तो किन लोगों की वजह से किए हैं। आप खुद नोटिस करो, आपको आंसर मिल जाएगा। जो कार्ड्स कहना चाहते हैं ना, वो मैंने एक लाइन में आपको बात बताई है। तो आपको तोड़ना नहीं है किसी के साथ रिश्ता, है ना। ऐसा नहीं कि पहले तो बिल्कुल एकदम अटैचमेंट हो गए और अटैचमेंट में रहते थे और एकदम अब बिल्कुल तोड़ दिया आपने ना, ऐसा नहीं। ना तो ज़्यादा अटैचमेंट रखना है और ना ज़्यादा दूरी बनानी है। खुद के बारे में भी सोचना है अब आपको। जिन लोगों ने आपको बताया ना कि चीज़ें उनकी तरफ से कंप्लीट हो गई, अब आप बता दो उनको, हाँ जी बिल्कुल हो गई। दरवाज़ा अगर बंद होता तो दोनों तरफ से होता है, कुंडी दोनों तरफ से लगती है, है ना। बस ये दिमाग में रखो अपने। आपकी लाइफ में आगे अगर आप अभी जॉब नहीं है अभी आपके पास, चाहे आप आ, मेल हैं या फीमेल, मैं आपको बता दूं कि आपकी लाइफ में जो है ना एक बहुत अच्छी जॉब लिखी हुई है। मैं जॉब का ही कह रही हूँ क्योंकि यहाँ पे जॉब का आया है, ठीक है। तो आपके बहुत अच्छी जॉब लिखी हुई है। अगर आप कंपटीशन की तैयारी करते हो, अगर आप फोकस रख लेते हो ना, अभी मैं बताऊं आपका फोकस रखना जॉब के लिए बहुत मुश्किल होगा, आपका पढ़ना भी बहुत मुश्किल होगा, लेकिन यही समय है गाइस बिल्कुल कि अगर आपने अभी हार ना मानकर अगर फिर भी परिस्थितियों से ऊपर उठकर अगर आपने फोकस लगा लिया ना, अगर आधी ही मेहनत कर ली ना, तो मैं बताऊं आपको कि universe आपको यही कहते हैं कि आप जीतोगे, आपको फतेह मिलेगी, आप जो नौकरी चाहते हो वो आपको मिलेगी।
क्योंकि उनको भी ऐसा लगता है कि बच्चे ने इतनी परेशानी झेलने के बाद में भी हिम्मत दिखाई है, ठीक है ना। तो आपको अभी उठकर खड़ा होना है और बिल्कुल जिस भी चीज़ की कंपटीशन की तैयारी कर रहे थे ना, वो करनी है आपको। आपकी लाइफ में अबंडेंस ही मिलेगी। देखो ये कार्ड क्या कहता है कि अबंडेंस लिखी हुई है, आपको वो ही मिलेगी। आपको डरने घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है। ये देखो, ये इंसान आपको अबंडेंस लिखी हुई थी और उसके बीच में ये बाधा बनने की कोशिश कर रहे थे। अब क्या है कि universe आपको पहले से ज़्यादा देंगे और ये लोग सर पकड़ कर बैठेंगे कि क्यों आपके सुख में या अबंडेंस में इन्होंने रोड़ा डालने की कोशिश की। ये और ज़्यादा परेशान होंगे। हाँ, मुस्कुराओ, बहुत अच्छा लगता है <laughs> क्योंकि कार्ड्स ही कुछ ऐसे हैं। <clears throat> ऐसा ही होता है गाइस, जो जलन करने वाले लोग होते हैं ना, तो उन्हें समय और ज़्यादा ईर्ष्या डालने की कोशिश करता है। अभी आप बस कार्ड्स ये बता रहे गाइस, और आपकी लाइफ में देखो डेफिनेटली मिरेकल होगा, डेफिनेटली मिरेकल होगा। ये देखो, ये देखो, <clears throat> ये कार्ड और ये कार्ड यही बता रहे हैं कि अभी आप इस कंडीशन में हो, आपको ऐसा लग रहा है चीज़ें सब कुछ खत्म हो गई आपकी लाइफ में। ये जो भी वातावरण आपकी फैमिली में बना, चाहे मैरिड लाइफ में बना, मैं दोनों के बारे में भी बता सकती हूँ, ठीक है ना। तो वहाँ पर यही कंडीशन है अभी आपकी, आपको लग रहा है सब खत्म हो गया, लेकिन ये सब आप पर है गाइस, ये सब आप पर है। क्योंकि कभी-कभी कहते हैं ना कि किसी इंसान के बिहेवियर को ऐसे नहीं सम-, मतलब सुधारा जा सकता है, कितने भी प्यार से समझा लो उसे, लेकिन नहीं समझाया जा सकता, लेकिन समय आने पर ही वो समझ सकते हैं ना। तो अभी समय आपको यही कह रहा है कि आप आगे बढ़ जाओ, मूव ऑन करके आगे बढ़ो, ऐसे इंसान के बारे में मत सोचो, ऐसे इंसान पर ध्यान मत धरो। तब देखना जब आप अपने पर फोकस करोगे ना, अपनी सेल्फ रिस्पेक्ट करोगे, आपको जॉब मिलेगी, ये मिरेकल होगा आपकी लाइफ में। अभी एक जैसे एक एग्जाम्पल के तौर पे बताती हूँ कि आपको यही कहा जा रहा है कि universe की तरफ से कि बस आप उपस्थिति दर्ज करवा दो अपनी युद्ध के मैदान में, जीत आपकी फतेह जो है वो निश्चित है। तो आप क्या करोगे? आपको जब पता होगा ना कि पहले से आपकी जीत निश्चित है, अगर आप युद्ध के मैदान में अपनी उपस्थिति दर्ज करवा लेते हो तो आप क्या करोगे? जाओगे ना। तो बस अभी आपसे यही कहा जा रहा है कि बस अपने पर फोकस लगाकर आप जो भी अचीव करना चाहते हो, जो टारगेट है आपका, जो बनना चाहते हो आप अपनी लाइफ में, उसके लिए कोशिश करो, आपकी लाइफ में मिरेकल होगा। जीत फतेह आपके लिए निश्चित है, विक्ट्री आपको मिलके रहेगी, आप स्टार की तरह चमकोगे।
और ये लोग बाद में पछताएंगे कि आपके साथ इतना गलत व्यवहार क्यों किया। ये पूरी लाइफ अपनी गिल्ट में बिताएंगे, देख लेना, क्योंकि आपने कुछ नहीं खोया है, खोया उन लोगों ने और तकलीफ आपको हो रही है। आपने तो उनको अपनी ऑनेस्टी ही दी है, लेकिन ऐसे लोगों को आपकी ऑनेस्टी पसंद नहीं है। पर कोई बात नहीं, समय इनको आपकी कदर करवाएगा, डेफिनेटली करवाएगा, ठीक है। तो आपको चिंता करने की ज़रूरत नहीं। तो universe की तरफ से आपको यही कहा जा रहा है कि ये सब आप पर डिपेंड करता है कि आप अगर ये सब चीज़ें भुला कर, फॉरगिव करके आगे बढ़ते हो, अपनी लाइफ के लिए कुछ एक्शन लेते हो, तो आपको डेफिनेटली सक्सेस मिलेगी। जो चाहते हो वो अचीव कर पाओगे। आपकी लाइफ में जो भी हैप्पी मोमेंट चाहते हो वो सब भी होगा। और इन परिस्थितियों में भी सुधार चाहते हो तो वो भी आप पर ही निर्भर करता है। कैसे एक डिस्टेंस मेंटेन रखकर, अपने पर फोकस करके, तभी होगा, वरना नहीं होगा, ठीक है। तो I hope कि ये जो भी universe की तरफ से गाइडेंस मिली है आपको, आप इसे समझ सकें और अपनी लाइफ में जो है अच्छा कर सकें। बहुत अच्छा होगा गाइज, और चिंता मत करना आप बिल्कुल भी, ठीक है ना। तो गाइज ये थी आपकी रीडिंग, I hope आपको पसंद है। अगर आपको पसंद है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को कमेंट लाइक शेयर कीजिए। मैं मिलती हूँ आपको नेक्स्ट रीडिंग में, तब तक के लिए बाय बाय।